congress नेता Rahul Gandhi के खिलाफ में जब से डिफेमेशन यानी कि मानहानि का केस दर्ज हुआ है, सूरत कोर्ट से लेकर के गुजरात हाई कोर्ट और फिर Supreme Court की दहलीज पर जाकर के गिड़गिड़ाना, तो अब शायद Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी की बढ़ती ताकत का अंदाजा हो गया है। इसकी वजह से अब Rahul Gandhi और मैं तो कहूंगा कि पूरी की पूरी congress पार्टी घुटने टेकती हुई दिखाई दे रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि जिस सत्ता के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चौकीदार चोर है कहा गया, सारे मोदी चोर क्यों होते हैं, यहां तक कि जो है आ, आ, बयानबाजी दे दी गई। सोनिया गांधी की तरफ से यह कह दिया गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तो मौत के सौदागर हैं। इतने बड़े-बड़े बयान देने के लिए सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि सत्ता मिल जाए, अब अचानक से congress पार्टी का सत्ता से मोह भंग होता हुआ दिखाई दे रहा है कि अब congress पार्टी के पास में ऐसा कोई भी चारा नहीं बचा है। अब उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी की बढ़ती ताकत का अंदाजा हो चुका है, इसलिए अब खुद ही हथियार डालते हुए दिखाई दे रहे हैं। congress की तरफ से जो हथियार डाले जा रहे हैं सत्ता न लेने के लिए, इसे लेकर के जो और दूसरे विपक्षी दल हैं, क्योंकि इन दोनों देश में विपक्षी एका की पिपड़ी बजाई जा रही है, वो विपक्षी दल अब सत्ता हथियाने के लिए आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। दरअसल बेंगलुरु में जो बैठक हुई थी उसके बाद में एक नया अब सियासी घमासान छिड़ा हुआ है। इस पर हम सिलसिलेवार तरीके से चर्चा करेंगे। आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहिए मुद्दा गरम है। दोस्तों, Rahul Gandhi को प्रधानमंत्री बनाने के लिए जो congress की पूर्व अध्यक्षा थी सोनिया गांधी, उन्होंने हर एक मुमकिन प्रयास करे कि किसी भी तरीके से राजनीति से संन्यास लेने से पहले कम से कम एक बार Rahul Gandhi के सर पर प्रधानमंत्री पद की ताजपोशी की जाए, उन्हें प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठता हुआ दरअसल सोनिया गांधी देखना चाहती थी और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे प्रयास करे हैं। खैर, अब तो उनकी रिटायरमेंट की जा चुकी है, लेकिन अब दोस्तों congress की तरफ से ऐसा बयान दे दिया गया है जो किसी के भी गले से नहीं उतर रहा है। इसका मतलब लोग यही मान करके चल रहे हैं कि मोदी के सामने अब सोनिया सेना ने घुटने टेक दिए हैं। आपको पता होगा कि बेंगलुरु में विपक्षी एका की बैठक हुई थी जिसमें अखिलेश यादव, ममता बनर्जी, एम के स्टालिन, अखिलेश यादव, जितने भी कद्दावर नेता थे, उद्धव ठाकरे, अरविंद केजरीवाल, शरद पवार, सभी लोगों ने शिरकत की थी कि कैसे एक रोड मैप तैयार किया जाए और वो रोड मैप ऐसा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनने से रोका जाए। कुल मिलाकर के भाजपा को हराने की पूरी की पूरी पटकथा लिखी जानी थी। लेकिन इस मीटिंग के खत्म होने के बाद में एक दिन बाद में दरअसल congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इतना बड़ा बयान दे दिया है जिससे एक बार फिर से तमाम कयासों का बाजार गर्म हो चुका है। दरअसल congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह कहा है कि congress पार्टी सत्ता की भूखी नहीं है, congress पार्टी को प्रधानमंत्री पद में कतई इंटरेस्ट नहीं है। आप लोग समझ सकते हैं कि congress पार्टी अपने आप को प्रधानमंत्री की दावेदारी से बिना चुनाव लड़े ही, बिना कंपटीशन के ही एक साइड यानी कि अपने आप को बाहर रखती हुई नजर आ रही है। यानी कि मल्लिकार्जुन खड़गे के बयान का साफ तौर पर यह मतलब है कि वो नहीं चाहते कि congress पार्टी से प्रधानमंत्री कोई बने आगामी जो 2024 के लोकसभा चुनाव होंगे। यानी कि इसका मतलब साफ है कि वो नहीं चाहते, या फिर वो ये कहना चाहते हैं कि Rahul Gandhi 2024 की लोकसभा चुनाव की रेस में प्रधानमंत्री पद के लिए दावेदार तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जिस तरीके का बयान निकल करके सामने आया है congress पार्टी की तरफ से, जिसमें कहा गया है कि न तो congress पार्टी सत्ता की भूखी है, न तो congress पार्टी प्रधानमंत्री पद के दावे के लिए जो है दावा ठोक रही है। वो इस विपक्षी एकता में इसलिए शामिल हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि इस देश का जो लोकतंत्र है वो जीवंत रहे। इस देश में जो संवैधानिक संस्थाएं हैं इनके हिसाब से जिस तरीके से भाजपा की सरकार, केंद्र की सरकार अटैक कर रही है, उससे सुरक्षा दिलवाई जा सके। ये बेसिक मुद्दे मल्लिकार्जुन खड़गे उठा रहे हैं। अब दोस्तों यहां पर समझने वाली बात यह है, मैं कई बार पहले भी अपनी रिपोर्ट्स में यह कह चुका हूं कि यह विपक्षी एका नहीं, दरअसल सत्ता की मलाई को खाने के लिए एक ये महाठगबंधन का तैयार जो है किया जा रहा है। जैसे ही congress पार्टी की तरफ से यह बयान दिया जाता है कि congress पार्टी पीएम पद की दावेदारी नहीं ठोक रही है, तुरंत ममता बनर्जी के नेता निकल करके सामने आ जाते हैं और टीएमसी के नेता यह कहने लगते हैं कि जब Rahul Gandhi को पीएम बनने में कोई भी इंटरेस्ट नहीं रहा तो फिर हम चाहेंगे कि अगला प्रधानमंत्री पद का दावेदार टीएमसी की तरफ से यानी कि ममता बनर्जी को बना दिया जाए। आप लोग समझ सकते हैं कि ये विपक्षी एका, अभी बरसात हुई नहीं कि मेढक टर टर करने लगे, यानी कि ये एक बहुत बड़ा मैं कहूंगा कि मुंगेरी लाल का सीन सपना है कि भारतीय जनता पार्टी के अगेंस्ट में, एनडीए के अगेंस्ट में, खास करके नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट में ये लोग चुनाव जीत करके आ सकते हैं। बावजूद इसके ममता बनर्जी अब प्रधानमंत्री बनने का सपना देखने लगी। टीएमसी के नेता ये दावा ठोकने लगे कि Rahul Gandhi नहीं तो ममता बनर्जी ही सही। आप लोग समझ सकते हैं कि सत्ता के लिए ये जो गठबंधन हो रहा है वो कितना ज्यादा, मैं कहूंगा, अपने आप में एलिजिबल है। और इससे भी बड़ी बात यह है कि इस विपक्षी महागठबंधन का जो नाम रखा जा रहा है 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए, इसका नाम रख दिया गया है इंडिया, यानी कि INDIA। जी हां, ये नाम एनडीए के अगेंस्ट में इंडिया और विपक्षी एका के जो नेता हैं वो ये कह रहे हैं, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब इंडिया यानी कि भारत के खिलाफ में चुनाव लड़ेंगे? अगर कोई विपक्षी एक या कोई पॉलिटिकल पार्टी अपने किसी गठबंधन को इस तरीके का नाम दे देते हैं तो इसका मतलब ये थोड़ा ही हो गया कि विपक्षी एका के खिलाफ में चुनाव लड़ रही सामने वाली पॉलिटिकल पार्टी भारत के खिलाफ लड़ रही है, इंडिया के खिलाफ लड़ रही है। तो ये साफ तौर पर बेसलेस कॉमेंट्स जो है उधर से पास किए जा रहे हैं। तो बड़ी खबर यही है कि अब Rahul Gandhi पीएम की रेस से बाहर हो चुके हैं Supreme Court के फैसले से ही, क्योंकि सत्ता के गलियारों में ऐसी चर्चा थी कि Rahul Gandhi को अगर झटका लगता है, उनकी सदस्यता बहाल नहीं होती है, उन्हें दो साल की सजा के तहत जेल भेज दिया जाता है या फिर बेल पर भी बाहर रहते हैं बट उन्हें दोषी करार दिया जाता है, तो फिर वो चुनाव नहीं लड़ सकते। जिस पर congress की तरफ से बहुत ही ज्यादा हमने आ, विलाप भी होते हुए देखा। congress की तरफ से कहा जा रहा था कि पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत Rahul Gandhi के खिलाफ में ये बड़ी स्ट्रेटजी बनाई गई है, उन्हें जानबूझकर के उनकी सदस्यता को रद्द करवाया गया, जानबूझकर के उन्हें दो साल की सजा दिलवाई गई ताकि 2024 के लोकसभा चुनाव में Rahul Gandhi बतौर प्रधानमंत्री दावेदार या फिर चुनाव लड़ ही ना पाए। तो अब तो खुद Rahul Gandhi की टीम ही यानी कि congress पार्टी ही ये कह रही है कि हमें प्रधानमंत्री पद की कोई लालसा नहीं है, हमें तो सिर्फ लोकतंत्र को जीवंत करने के लिए हमें यह चुनाव लड़ना है। तो Supreme Court का फैसला अगर कल को Rahul Gandhi के खिलाफ में आ जाए तो फिर जो लिब्रांडू गैंग है और जो सोनिया सेना है वो ये ना कहे कि पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत Rahul Gandhi को दो साल की सजा सुना दी गई, Rahul Gandhi की एक बड़ी साजिश के तहत सदस्यता छीन ली गई ताकि मोदी के खिलाफ में कोई दूसरा कॉम्पिटिटर ना उतरे। यानी कि congress पार्टी पहले ही यह मान चुकी है कि हम मोदी के खिलाफ में चुनाव लड़ने में सक्षम नहीं है, हम उनके कॉम्पिटिटर नहीं है, हमें प्रधानमंत्री पद की लालसा नहीं है, हम तो सिर्फ लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए लड़ रहे हैं। बहरहाल इसे लेकर भी सर्वे करवाया गया था, जो मैं अपनी आ, पिछली रिपोर्ट में यह बता चुका हूं कि जब यह पूछा गया कि जब Rahul Gandhi नहीं तो फिर कौन, तो इस सर्वे में सबसे ज्यादा वोट मिले थे congress की महासचिव प्रियंका गांधी, उसके बाद में वोट मिलते हैं नीतीश कुमार को, फिर बताया जाता है केजरीवाल को, फिर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी। तो ये अब साफ तौर पर यह दिखाई देने लगा है कि congress पार्टी अपने आप ही घुटने टेकते हुए दिखाई दे रही है मोदी के खिलाफ में, अपने आप को पीएम पद की रेस से ऑप्ट आउट करके। बहरहाल इस मामले पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।